सार यादा प्यार पर याद सश्याकाल सो फ्रेंड्स आज दी जो अपडेट है गी ए बहुत वधी अपडेट होनवाली ये वीडियो नू पलीज एंड तक जूर वेख्याए तो आगी तो आनू पता लाग सकेगी ऑस्ट्रेलिया देवेच होन बॉर्डर सो ऑपनिंग दी स्कूर्ड मोरिशन कोड़न वाल आगी जो इंटरनेशनल ट्रेवल ऑस्त्रेलयियन वापस आगे अन्याय में वोटल रहें लेंगे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स वास्ते ते होर भी तूरिस्ट वास्ते ते तुजी गाल जो आज दी वीडियो के मैं शेर करना वाला आगल इना ने इस टेम गोर्मेंट दे उते इना ज्यादा प्रेशर आ चुक है वैक्सिन दा की वड़े वड़े स्टेडियम जे इना ने वैक्सिनिशन हॉल देवेच कनवर्ट कारते हैं जिते इना टाइटाई लाख बंदे नो एक दिन देवेच वैक्सिन लान दा टारगेट रख एज कोवीड नाइटें केसी राइजिज ओवर्सीज कोवीड नाइटें ते जो केस है गेने राइस कर दे जा रहे ने ओवर्सीज ते ऑस्ट्रेलिया कॉन्फिटेंट नहीं है गा अपने बॉर्डर तो खोलन दा तुसी एननी को न्यूस पाड़के टैंस ना हुआ अपडेट आइसी एक दिन पहले दी इस अपडेट दे में तनू सिर्फ हाइलाइट दसांगा सारी अपडेट पड़के दसांगा इट्स नोट सेफ राइट नाओ तो ओपन आप आवर इंटरनेशनल बॉर्डर से ऑस्ट्रेलिया स्कॉर्ड मॉरिशन है जोर्ज हंट रिफ बेकार बेकार अपडेट एफ मिनिस्टर से पाद देने सानू इना दी अपडेट थे कोई टैंशन नहीं जूर्ट नी है कि होन मतानो लेटेस्ट अपडेट दवांगा कि स्कॉर्ड मॉरिशन दी जो गवर्मेंट है गियो कि में अंडर प्रेशर आचो कि यूनिवर्स्टी गाल कार दें बहुत ठोक के गाल कार दें ओधा कहना भी मैं इपने इंटरनेशनल ट्रेवल स्टार्ट करना एक्क्तूबर दे वेचे सिस्टार्ट करांगा मैं तुम्हों कह रहे हैं मां तुझी हाली जुलाई इंटेक ना लवो क्योंकि होन तक कोई ओफीशल नहीं है गी अगर कुछ नहीं हो सागता फ्रेंड्स होन आगे अपनी अगली वड़ी अपडेट जो है कि ओपनिंग इंटरनेशनल बॉर्डर वुड मीन थाउजन केसी आवीक से मौरिसन मौरिसन सिर्फ एक कहना है एक सोचना है एक प्रेडिक्ट करना कि अगर इंटरनेशनल बॉर्ड है तो पहले वाली अपडेट सी ओसी 14 अपरायल दी तो उसी वेख सकते होगी कि में एक मिन्ट देवेज एना दी अपडेट चेंज होगी प्राइम स्कॉर्ड मौरिशन से देर वोड बी एट लीस्ट थाउजन केसी इन ऑस्ट्रेलिया एवर्री वीक इंटरनेशनल जो वलनरेबल वेबल है गेंज 15 साल तो उत्ते अगर वेक्सिनेट हो भी जान ते भी ओकेंदा से इंटरनेशनल बोर्टर खोल दांगे ते कट्टो काड़ हजार केसी एक वीक देवेच आनगे Mr. Morrison was asked by the Perth Radio 6PR to clarify health minister George Hunt's comments earlier this week that the international travel would remain off limits even if the entire population is vaccinated Mr. Morrison नू पर्थ दे रेडियो चैनल ते बुलाया गया 6PR ओते उनना नू किया भी तेरे minister George Hunt ने एक statement देती है कि इस साल जो इंटरनेशनल ट्रेवल हैगा वो ओफ दा कार्ड रहेगा ते वेक ने स्कॉर्ट मॉरिशन ने एते की किया है। The Prime Minister also laid out the future plan to allow the Australians to travel overseas for the business and the funerals and the potential quarantine at home before allowing the mass travel again but he said the nation had becoming used of dealing the coronavirus no cases and opening the borders would end the national cabinet started goal of zero community transmission of COVID-19. वो कहना है तो मॉरिशन दा कहना है अपा फ्यूचर दे वेच ऑस्ट्रेलियन्स नू अलाव कर साकना ट्रेवल करना ऑस्ट्रेलिया तो बार ते ऑस्ट्रेलिया दे अंदर आना ते कार दे वेच कॉरंटीन होना instead of quarantining at your hotel उता कहना है कि इंटरनेशनल ट्रेवल साड़े कार् है का इंटरनेशनल ट्रेवल दा जदो जिरो कॉमनी ट्रांसमिशन होएगा एक दो होएगा जदो ऑस्ट्रेलियन्स नू वैक्सीन लग जेगी पूरी ते एना ना पूरा प्रोग्रम त्यार कर ले टाइटाई लाख बंदें नो एक देन देवे वेक्सीन लानी बट जो में प्रोब्लम है गिए और वैक्सीन दे एराइवल दी है गिए वैक्सीन नो किवें किवें केड़ी जगा पोचाना है इव वी वर डूलिफ्ट बॉर्डर्स और पीपर वर तो कम दैन यू वोड़ सी दोस केसिस इंक्रीज और उस्ट्रेलियन्स वूड है तो बीकम यूस्ट तो दीलिंग विद थाउजन केसिस आवीक मिस्टर मॉरिसन सेड मिस्टर मॉरिसन दा कहना अगर सी अपने बॉर्डर्स नो लिफ्ट करने आते कट्टो कट्ट हजार केसे एक वीक देवेच आन गेते अपने ऐस्ट्रेलियन्स है किने उनान आदत है किये केसी जना डील करन ते और यूस्टू हो चुके ने इन केसी तो लाएक है और इस नव इस दा फ्यूचर देट आवर मोस्ट वॉलनरेल पॉपलेशन वोड बीवेक्सिनेट बट आई दो तिंग अस्ट्रेलियन्स पर्टिकूलरी दा वेस्ट्रेलियन्स वोड वेलकम रिस्रिक्षिक्षिक्ष और बॉर्डर शटिंग अन्ड वॉल दोस तिंग अगें आउट अव द श्टेट कंसर्न आप दा राइसिंग नंबर ओकेंदे सब कुछ ता ठीक है बट वेस्टर ऑस्ट्रेलिया जो है गाँ ओधी अलागगा लागगा लागगी ओ आपने रिक्षिक्षिक्षिक्षिक्ष अब बहुत जुरी है का यानि सब्सक्राइब इस ने बहुत बटी गाल दासने स्कॉट मौरिशन ने एक पिसली स्टेटमेंट तो सब्नों याद होएगा कई सी की पूरा वर्ड अगर वैक्सनेट हो जाए तद पा सोचांगे बॉर्डर खोलन दा पार हुन उनने कहाँ इस अगर वैक्सिन पूरे वर्ड दे कोने कोने पहुंच जाए थे पीपल वैक्सनेट होने शुरू हो जानते मैं सचांग ऑस्ट्रेल्या दे बॉर्डर खोलन दा ही सेट वर्ड वास अंडवे तो ओपन अट्रेवल बबल विद शिंगापॉर बट रूल्ड आउट पाथवे फोर यूरोप दा उनाइटे स्टेट इंडिया इंडोनेशिया पाउपाग नियोगेनी पी एंजी और कंट्रिस भी लाज आउट ब्रेक ओंदे पहला और शुट्रेलिया जोने ओनी सोच दो अपनी कंट्री ते वेचे जो इन कंट्रियां तो लाज नमबर दा वाइरस बुलान गे ते मिस्टर मोरिशन था कहना की एक्सपर्ट वर और ऑल्स एक्स्प्लोरिंग वैद वैक्सिनेटेड औस्टेलिया देट वापस लेजाए सब्सक्राइब करना चांदेने चुटिया मनान जाना चांदेने ते ओथे आलमोस्ट लोकान तो फिप्टी प्लस सी ओनना वैक्सिन लग चुक किये ते ओही लोकी ने जो गोर्मेंट नो इसिस्ट कार रहे ने भी सानू वैक्सिन दा सर्टिफिकेट देके ट्रेवल करना दिता जाए ते स्कॉट मोरिशन ने अगर एदा नहीं किता ते ओह अपने ही लोकान दे हट दे वे अजिजरें के लुच किये लूब लगुच लगार पर शेस्साइन चट्रेशना वी बुच करीशना गार बच्ची जच किये लोग। लेग्ट आटेजिए मांशास चाति लोग घावा किया मॉपनान चार्टेशन क्ष़ एंट वी। उच इत्वतु टुच इना वे लूब वेटे पुज़ के पहीं को पुज़ card हो भी कि नकारेज अपिन both their first and second Pfizer doses in the last three months of the year would mean vaccinating more than 230,000 a day. A more immediate concern, daily vaccination numbers took an immediate hit after Thursday night's bombshell AstraZeneca announcement and despite the usual weekend dip, haven't recovered to last week's record highs. And I think it's created a furor which is actually unwarranted. These are still fantastic vaccines. For now, COVID restrictions are still easing. On all public transport from Monday, seat spacing ends. Passengers again encouraged to sit together and only distance if standing. So you'll be able to sit anywhere but the green dots are staying. Transport officials say it's just too big a job to remove them all and they want to keep them just in case we need to go back to those rules. Anticipating confusion. I'd ask customers to be polite and realise this is health advice. You can sit together now. Paul Carrack, 7 News. The vaccine rollout will also impact travel with Qantas and Virgin announcing major expansions today. Let's go to Network Finance Editor Gemma Acton. Gemma, we can expect more flights, more crews and more planes. Yes, Mark, domestic travel is booming and the airlines are responding. All Qantas and Jetstar domestic staff are already back at work with Jetstar saying that it expects by the end of this year it'll be flying 20% more passengers than in its pre-COVID days. But how quickly international travel resumes is still unclear. Frozen in time since March 2020. The departure board in the Qantas first class lounge announces Monday's Trans-Tasman bubble launch. It's fantastic for these guys to have the job that they love doing back again. Despite the government no longer committing to lifting international flight bans by October, Qantas is pressing ahead. We're getting our aircraft and people ready for the end of October. But even as the covers come off, the airline is hedging its bets. If we need to push things out past October, because the vaccine rollout isn't as fast as people expect, we can do that. Qantas is hoping what this departure board lacks in variety, it makes up for in volume. New Zealand is the largest passenger market into and out of Australia. And the airline says early demand has already exceeded.